आज हम सारणीयन अर्थात टेबुलेशन के बारे में अध्ययन करेंगे। हम टेबुलेशन में टेबुलेशन का मीनिंग और इसके निर्माण की जो प्रक्रिया है, उसका विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं। वर्गीकृत समकों या तथ्यों को एक तालिका या सारणी के रूप में कुछ स्तंभों तथा पंक्तियों में व्यवस्थित करने को सारणीयन अर्थात टेबुलेशन कहा जाता है। जो भी हमारे पास आंकड़े होते हैं, आंकड़ों का जो वर्गीकरण होता है अलग अलग प्रकार से, उसको हम एक तालिका या सारणी के माध्यम से कुछ ऐसी स्तंभ या पंक्तियों को व्यवस्थित करते हैं, जिसे सारणीयन कह दिया जाता है। सारणीयन विश्लेषण एवं व्याख्या करने की दिशा में वर्गीकरण का अगला कदम है। अगर हम बात करें सारणीयन के बारे में तो अलग अलग जो विचारक हैं, उन्होंने सारणीयन को परिभाषित किया है। जैसे कि जहोदा एवं उसके साथी हैं, उन्होंने सारणीयन के बारे में ये बताया है कि जिस प्रकार संकेतन को तथ्यों को वर्गीकृत करने की प्राविधिकी कार्यविधि माना जाता है, उसी प्रकार टेबुलेशन को समकों के सांख्यिकी विश्लेषण की प्राविधिक प्रक्रिया का भाग माना जाता है। जहोदा ये कहते हैं कि जिस प्रकार विभिन्न जो फैक्ट्स होते हैं, तथ्य होते हैं, उनको वर्गीकृत करने की एक विधि होती है, उसी प्रकार टेबुलेशन में भी क्या होता है कि अलग अलग जो सम, समक होते हैं और जो फैक्ट्स होते हैं, उनको वर्गीकृत किया जाता है और वर्गीकृत करने की जो प्रक्रिया होती है, वह सारणीयन कहलाती है। अगर हम इसको और अधिक व्यापक अर्थों में जानना चाहें तो एक विचारक हैं एल हांस, उन्होंने सारणीयन को परिभाषित करते हुए ये बताया है कि सारणीयन तथ्यों की स्तंभों तथा पंक्तियों के क्रम में जमाई गई व्यवस्था है। यहाँ हम ये देखते हैं कि टेबुलेशन का अभिप्राय यही है कि अगर हम टेबुलेशन के माध्यम से किसी भी टॉपिक को अगर समझाने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए मान लीजिए हमें पाँच राज्यों के जो जनसंख्या के आंकड़े हैं उनको समझाना है विद्यार्थियों को, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो पाँच स्टेट हैं उनकी जनसंख्या लेंगे। उस जनसंख्या को दर्शाने के लिए सबसे पहले हम पाँच जो स्टेट हैं क्रम से उनका नाम लिखेंगे। उसके पश्चात एक ऐसी सारणी बनाएँगे जिसके कॉलम होंगे और प्रत्येक कॉलम में प्रत्येक राज्य की जनसंख्या लिखी गई होगी। इससे क्या होगा कि अगर हम प्रत्येक राज्य की जनसंख्या का कंपैरिजन करना चाहेंगे तो आसानी से हम कर सकते हैं। तो एलहांस हैं, उन्होंने यही समझाने का प्रयास किया है कि सारणीयन तथ्यों की स्तंभों तथा पंक्तियों के क्रम से जमाई गई एक व्यवस्था है।
यह एक और तथ्यों के संकलन तथा दूसरी ओर उसके अंतिम विश्लेषण के मध्य की प्रक्रिया है। टेबुलेशन द्वारा मात्रात्मक तथ्यों को इस तरह प्रस्तुत किया जाता है कि विचाराधीन समस्या बिल्कुल स्पष्ट हो जाए। जैसा कि मैंने आपको पाँच जो स्टेट हैं उनकी जनसंख्या के बारे में बताया है, तो हम आसानी से पाँचों जो स्टेट हैं उनकी जनसंख्या को अगर अलग-अलग कॉलम में प्रत्येक स्टेट के नाम के सामने दर्शाएँगे तो हम आसानी से उनका विश्लेषण कर सकते हैं। इसी प्रकार टेबुलेशन जो होती है उसमें अलग-अलग प्रकार के जो आंकड़े होते हैं उनका हम तुलनात्मक अध्ययन आसानी से कर सकते हैं। इस कार्यविधि के अंतर्गत तथ्यों को वर्गीकृत करने के बाद स्तंभों तथा पंक्तियों में इस ढंग से जमा दिया जाता है कि उनकी विशेषताएँ तथा तुलनात्मक महत्व और अधिक स्पष्ट हो जाता है। तो हम ये देखते हैं कि जो टेबुलेशन होता है उसका एक ही उद्देश्य होता है कि जो भी हमारा टॉपिक है उससे संबंधित जो भी हमारी समस्या है उसको अलग-अलग कॉलम में दर्शाया जाता है और आसानी से उसका तुलनात्मक अध्ययन भी किया जा सकता है और आसानी से हमें कोई समस्या है वो समझ में भी आ जाती है। सारणीयन का मूल उद्देश्य तथ्यों को इस तरह से प्रस्तुत करना होता है कि वे सरलता से समझ में आ जाएँ और इससे वे स्पष्ट और बोधगम्य भी हो जाते हैं। जो अलग-अलग कॉलम्स और जो पंक्तियाँ होती हैं उसमें तथ्यों को सजा देने से उनकी जो विशेषताएँ होती हैं वे साफ-साफ दिखाई देने लगती हैं। अंततः तथ्यों का ढेर संक्षिप्त रूप से सामने आ जाता है तथा वे तुलना एवं विश्लेषण के योग्य बन जाते हैं। एक और विचारक हैं यंग, उन्होंने जो सांख्यिकी सारणी है उसको परिभाषित करते हुए कहा है कि सांख्यिकी आशु लिपि कहा जाता है सांख्यिकी जो सारणी होती है उसको, किंतु सभी सारणियाँ हैं वो एक जैसी नहीं होती हैं। एक अच्छी सारणी उद्देश्य के अनुकूल एवं वैज्ञानिक होनी चाहिए। यदि उसमें दल बदल की समस्या से संबंधित तथ्यों का वर्गीकरण किया गया है तो सभी दल बदलों के दल समय क्रम, बारंबारता, आवृत्ति तथा अवधि का प्रदर्शन भी होना चाहिए। विभिन्न राज्यों के दल बदलों को अलग-अलग बता करके उसे तुलना के योग्य बनाया जा सकता है। उसका आकार उपयुक्त होना चाहिए, उसे इतना स्पष्ट एवं सरल बनाना चाहिए कि सामान्य व्यक्ति भी अच्छे से उसे और शीघ्रता से समझ सके। वह प्रदर्शनीय अर्थात आकर्षक भी होनी चाहिए।
यहाँ जो विचारक हैं यंग, उन्होंने सारणी को परिभाषित करते हुए ये बताया है कि एक जो सारणी होती है वो इस प्रकार से बनानी चाहिए कि उसमें प्रत्येक कॉलम है वो उस टॉपिक की विशेषता को दर्शाए। जैसे कि मैंने प्रारंभ में आपको एक उदाहरण के द्वारा बताया था कि अगर हमें पाँच जो स्टेट हैं उनकी जनसंख्या का कंपेरेटिवली अध्ययन करना है तो हमें पाँच स्टेट के नाम और प्रत्येक के सामने जनसंख्या का कॉलम बनाना पड़ेगा। अगर हम इसी जनसंख्या को और अधिक बताना चाहें कि प्रति वर्ष किस स्टेट की जनसंख्या कितनी बढ़ रही है तो इसके लिए भी हम एक अलग कॉलम बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हमें प्रत्येक स्टेट वाइज वहाँ की स्त्री और पुरुष की जनसंख्या का अनुपात बताना है तो उसके लिए भी हमें अलग अलग कॉलम बनाने पड़ेंगे। इससे हमें क्या होगा कि हम पाँचों स्टेट की कुल जनसंख्या और प्रति वर्ष बढ़ने वाली जनसंख्या और स्त्री और पुरुष दोनों की जनसंख्या, इन सब का हम तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं तो हमें आसानी से हर प्रश्न का जवाब है वो समझ में आ सकता है। यंग यही कहते हैं कि अगर कोई हम सारणी बनाते हैं तो हमें उनके तथ्यों का वर्गीकरण बहुत ही अच्छे ढंग से करना चाहिए। उसमें कॉलम्स के माध्यम से हमें स्पष्ट रूप से समझा देना चाहिए, जिससे कि कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी टॉपिक का अध्ययन कर रहा है तो उसको आसानी से उस सारणी के माध्यम से उस टॉपिक को समझने में किसी प्रकार की कठिनाई नहीं हो। हमें सारणी के माध्यम से किसी भी विषय को स्पष्ट और सरल बना देना चाहिए, तभी हम अपने उद्देश्य में सफल हो सकते हैं। तो हम ये देखते हैं कि चाहे वो इकोनॉमिक्स हो या यहाँ तक कि आजकल राजनीति विज्ञान में भी को भी एक वैज्ञानिक विषय बनाने पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, इसलिए इसमें भी टेबुलेशन का बहुत ही प्रयोग किया जाता है, चाहे वो विभिन्न प्रकार के राजनीतिक दल हों या किस सन में कौन सी सरकार बनी थी, उनका ग्राफ हो और उनके जो आंकड़े हैं वह सारणी के माध्यम से दर्शाए जाते हैं। तो जो टेबुलेशन होता है उसमें विभिन्न जो तथ्य होते हैं उनके लिए सारणी बनाई जाती है और सारणी को भी इस ढंग से बनाया जाता है कि हम किसी भी टॉपिक का आसानी से विश्लेषण कर सकें और किसी दूसरे टॉपिक के साथ उसका तुलनात्मक अध्ययन कर सकें। धन्यवाद।